सबी व्यूवर्स को नमस्ते and welcome to our new recipe तो गर्मियों में रायता एक ऐसी डिश है जो सब के घर में डिमांड में रहती है और अगर रायते को मखाने के healthy combination के साथ बनाई जाए तो इसके क्या ही कहने तो चलिए बनाते हैं बहुत ही जबरदस्त मखाने का रायता मखाने का रायता बनाने के लिए सबसे पहले pan को गरम कर लेंगे गरम pan में एक कप मखाने को dry roast करेंगे medium heat पे मखाने को बीच बीच में चलाते हैं रोस्ट करना है 3-4 मिनिट में मखाने का हलका सुनहरा रंग आने लगेगा तो मखाने को इतना ही भूनना है इसको ठंडा होने देंगे मखाने एकदम क्रिस्पी रोस्ट होके तयार है अब एक बोल ले लेंगे मेरे पास ये मिट्टी की हांडी है तो हम इसी में रायता बनाएंगे यहाँ 400 ग्राम दही लिए जो लगबग 3 कप दही है दही को हांडी में डालके इसको अच्छी तरह से फेट लेना है तो एक विसकर से इसको फेट रहे हैं जिससे दही में कोई भी गुटलिया नहीं रहेंगी दही बिल्कुल स्मूथ हो गई है तो इसमें मसाले डाल देंगे एक छोटी चमच नमक डाल रहे आधा चमच काला नमक डालेंगे इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है आधी चमच लाल मृष का पाउडर आधी चमच भूना हुआ जीरा पाउडर आधी चमच चाट मसाला और एक चमच चीनी डालनी है थोड़ी से धन्या की पत्ती को काट के डाल दिया अब इन मसालों को दही में अच्छी तरह मिक्स कर लेना है तो चमच या विसकर की मदद से दही को एक बार फिर से फेट लीजे दही मसालों में अच्छी तरह मिल जानी चाहिए अब हमारे रोस्त किये वे मखाने बिलकुल ठंडे हो चुके हैं तो इसको दही में डाल देंगे, मखाने को चम्मच की मदद से अच्छे से दही के साथ मिक्स कर लेना है, सारे भूनेवे मखाने दही से सनेवे होने चाहिए, आपका स्वादिष्ट मखाने का रायता तैयार हो गया है, आप इसको ऐसी सर्फ कर सकते हैं, ये क्रिस्प और क्रं आप भी इस मखाना रायता को जरूर ट्राइ कीजिएगा, वीडियो पसंद आई हो तो रेसीपी को लाइक करना और शेर करना मत भूलिएगा, थांक्यू फो वाचिंग